हेलो एवरीवन वेलकम टू बायोड लेर्निंग पॉइंट एंड आएम टिया मिस्रा CSR कास फाइनल आंसर की जारी किया गया है वेब साइट पे और बहुत सारे जो स्टुडेंट है उनका ये कहना है और बहुत सारा कुस्सन आ रहा था कि जो फाइनल जो अभी स्कोर कार्ड दिया गया था उसमें किसطरीके के चैंज़ेस आएंगे और क्या नया स्कोर कारड दे जाएगा यहीं कोर्ड कारड होगा यृँक्न अभी बहुत सारे जो कुस्सन थे इस हाइनल आंसर की में वो जो है कह रहूं कुछ questions bonus हुए हैं और कुछ questions जो है वो drop कर लिया गया है दोनों से की मैं बात करूँ लाइब साइंस की और डिफरेंट जो पेपर्स हैं उनकी सो यह जो नाइन्थ मार्च को जारी किया गया था पब्लिक नोटिस मैं उसको आज ध्यान से देखी और पढ़ी लाइन तो यहां पर देखिए यहां पर यह लोग लिख रहे हैं कि डिक्लरेशन अप स्कोर अप दो जॉइंट जो 2021 एक्जामीनेशन जो एक्जाम कंड़क्ट हुआ था 29 अप जैन्वरी एंड 15 16 17 फैब 5 सब्जेक्ट के लिए 333 अ 339 सेंटर पे हुआ था 172 सिटीज में और 6 यूनिट सिप्ट में लिया गया था यहां पर कैंडिडेट्स कि इतने अपियर हुए थे वो सारा चीज गिविन है और यहां पर देखिए एक चीज जो मैंसन है कि जदी मैं देखूं आपको दिखाऊं जो यह आप जदी फोर्थ पॉइंट को ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें लिखा गया है कि पोस्ट एक्जाम देक्वेशन पेपर प् तो इस्पन्स और केंडिडेट वेर गोश्टि ओर एंटीए विपसाइट फ्रॉमेट टू तू तू टू तू तू टू तू इफाई अब दा फेब तो जो प्रोंडिजनल आंसर श्रई तो जो स्टूडेंट को दिया गया था और उनका जो रिस्पॉन्स सीट था वो गया है और चैलेंजेज इन्वाइट किया गया था स्टुडेंट को जो अपीर हुए थे फूर्द रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट एंड देखिए यहां चैलेंज रिवाइजड वेर वेरिफाइड बाई और इक्सपर्ट तो जो चैलेंजेज वे उसको एक्सपर्ट दुडरा वेरिफाइड किया गया एन्वेजल्ट वेर प्रोसीड एस पर धा WRाइज बाई आंसर की फाइनलाइज बाई यह लाइन को मैं SL तो यही हमारा फाइनल स्कोर कार्ड है आप कोई चेंज़स नहीं होगा अब बस कटफ माक्स आएगा और रिजल्ट डिक्लियर कर दिया जाएगा एक साथ डिक्लियर किये जाएंगे आपको चीज़े समझ में आई हो और जो डाउट था अब क्लियर हो गया हो so stay tuned with me इस तरीके का information में लाती रहूंगी आप लोग के साथ thank you so much guys